सभी दर्शकों को हमारी ओर से नमस्ते। दर्शकों, पिछले प्रोग्राम में आपने देखा कि पैरों की देखभाल कैसे किया जाता है। इस पर काफ़ी लंबा बात कर सकते हैं क्योंकि डॉक्टर जी इस पर काफ़ी चर्चा उन्होंने किया और आज भी इस प्रोग्राम को हम जारी रखेंगे और कुछ ऐसे आपको नुस्खे भी बताएंगे, कुछ ऐसे औषधि भी बताएंगे जिससे आप पैरों के दर्द को कैसे उसे आप कम कर सकते हैं, दर्द से राहत पा सकते हैं और कई बीमारी जो है उससे भी कैसे राहत पा सकते हैं, आज के प्रोग्राम में बताएंगे। तो चलिए आपको मिलवा रहे हैं डॉक्टर विनय सितिजोरी जी से। डॉक्टर जी, मैं देख रही हूँ बहुत सारी जो औषधियाँ हैं, जैसे मेथी है, हींग है, ये सब जो है इलायची है, ये गुड़ है, इन सब का प्रयोग करेंगे ये दवाई के रूप में।
हाँ। आयुर्वेद में इसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। ये गुड़ है, सफ़ेद शक्कर, सफ़ेद चीनी की जगह पर ये गुड़ का प्रयोग करते हैं हम। घर में जो जूस बनाते हैं या चाय बनाते हैं तो इसका प्रयोग करते हैं। चीनी से डायबिटीज़ ज़्यादा बढ़ जाता है, गुड़ से थोड़ा कम। गुड़ भी मीठा होता है, इसका आप थोड़ा सा प्रयोग करेंगे तो आपको आपकी बीमारी में और आपके जो दर्द है पैर के उसमें राहत मिलेगा इसके प्रयोग से। मेथी एक बढ़िया मसाला है, ये खाने को, पकवान को बहुत बढ़िया बनाता है, इसमें सुंदर महक है और ये डायबिटीज़ के लिए बहुत बढ़िया है, फैट के लिए बहुत बढ़िया है, कोलेस्ट्रॉल के लिए बहुत बढ़िया है। मेथी को आप रात में एक गिलास पानी में डाल दें, फिर सुबह भिगो दें, फिर सुबह उठकर मेथी को चबा चबा कर खा लें और पानी को पी लें, तो ये डायबिटीज़ के लिए बहुत बढ़िया दवाई है। चलते चलते ये जो केसर है, केसर को जाफ़ान बोलते हैं। ये जाफ़ान बिरयानी में डालते हैं, अनेक मिठाइयों में डालते हैं, अनेक पकवानों में डालते हैं। ये केसर को लेकर एक व्यक्ति दूध में यदि सोने से पहले डालकर पिएगा तो उसको भरपूर एनर्जी मिलेगा और जो उसका रक्त प्रवाह है वो बढ़िया से होगा और कोलेस्ट्रॉल में काम करेगा और फैट कम काम करेगा।
इधर है जवाइन। जवाइन को हम अजवाइन भी बोलते हैं, जवाइन भी बोलते हैं। हमारे पेट की जितने भी बीमारियां हैं इसमें काम आता है। जैसे कि पेट में वायु हो जाता है, गैस हो जा हो, हो जाता है और पैरों में दर्द है तो जवाइन को पीसकर सरसों के तेल में पकाकर या तिल के तेल में पकाकर इसका हम प्रयोग करते हैं। या रात्रि में एक चम्मच जवाइन लेंगे और एक गिलास पानी उसको रख देंगे। सुबह उठकर वो पानी को और जवाइन को उबाल लेंगे, फिर छान कर ठंडा होने पर पी लेंगे। तो शरीर में जहाँ जहाँ पर दर्द है, वो पैर का, घुटनों का, तलवे का, एड़ी का, वो सब ही दर्द में काम आता है। इसी प्रकार से इलायची है। इलायची पकवान में डाला जाता है, मिठाइयों में डाली जाती है और दर्द में भी काम आता है। इलायची को, लवंग को, दोनों को साथ मिलाकर दूध में उबाल लें और एक गिलास दूध में उबालेंगे, एक चम्मच या चार पांच लवंग और चार पांच इलायची को आप पी लेंगे उस दूध को, तो आपको दर्द में राहत मिलेगा। इसी तरह से हम पकवान में भी डाल लेते हैं इलायची को और लवंग को। और जैसे कि हमने आपको बतलाया है, ये लहसुन लहसुन एक बहुत बढ़िया वस्तु है या बढ़िया सब्जी है। इसको तरकारी में डाला जाता है, फ्राइड राइस में डाला जाता है, बिरयानी में डाल डाला जाता है। और इसको जो सरसों का तेल है इसमें पकाया जाता है। दो तीन चम्मच आप सरसों का तेल ले लें और दो तीन गांठ जो है ये लहसुन का, इसको पीस कर डाल लें वो तेल में और इसको ठीक से पकाएं। जब पक जाएगा तो उसको छान कर ठंडा करके जहाँ जहाँ दर्द हो रहा है वहाँ वहाँ मसाज करें। आप घुटनों में मसाज कर सकते हैं, कमर में मसाज कर सकते हैं, गले में मसाज कर सकते हैं। ये बहुत बढ़िया दवाई है, ये दर्द के लिए रामबाण है और डायबिटीज़ के लिए भी बहुत बढ़िया दवाई है। आप तीन चार कली लहसुन को लेकर दूध में उबाल लें और सोने से पहले आप इस दूध को पी लें तो आपके डायबिटीज़ को कंट्रोल करेगा, रिवर्स करेगा। नारियल का तेल ले लें और ये कपूर ले लें।
ये कपूर को पीसकर नारियल के तेल को गरम करें। जब गरम हो जाएगा तो उसको छान कर आप एक शीशी में भर लें। जब जब दर्द होगा, एड़ी का दर्द, घुटने का दर्द या कमर का दर्द या कंधे का दर्द, इसमें इसका प्रयोग करो, इसमें मसाज करो। इसी तरह से आप नारियल का तेल लें, चाहे सरसों का तेल लें, चाहे तिल का तेल लें, हींग को ले लें। इस हींग को एक छोटा चम्मच, तीन चम्मच तेल में मिलाकर और ये कपूर फिर से उसमें मिलाकर आप उसको पकाएं। जब हींग, सरसों का तेल और कपूर पक जाएगा तो उसको छान कर एक शीशी में ठंडे होने पर भर कर रख लें। जब जब आपको दर्द होगा, ये घुटने का, कमर का, कंधे का, तो आप उसमें मसाज कर सकते हैं। यानी जितने कुछ मैंने बतलाया आपको, ये सब दर्द का रामबाण दवाई है, यानी दर्द, शरीर के दर्द के महाकाल है। ये जो दवाई है ये बहुत राहत पहुंचाता है। ये है भतवा। भतवा को हिंदी शब्द बोलते हैं पेठा, प्रचलित शब्द है पेठा। ये तो पहला ब्रेन टॉनिक है, जिसको दिमाग की कमज़ोरी है या दिमाग को तेज़ करना है तो पेठा भतवा का रस निकाल कर पीना है। इसको हम सब्जी की तरह, तरकारी की तरह भी पका कर खाते हैं और शरीर में, पूरे शरीर के लिए ये सफाई का काम करता है। जैसे घर को झाड़ू से साफ करते हैं, इसका जूस पूरे शरीर को साफ करता है। और आपके शरीर में जहाँ जहाँ दर्द है, एड़ी का दर्द या घुटने का दर्द या कमर का दर्द, इसका जूस पीने से आपका दर्द भी कम होता है या दर्द ठीक होता है। तो हम इसको पेठा के रूप में जानते हैं और इसको प्रयोग करते हैं दवाई के की तरह। ये इसको हमने काट दिया है, इसका जो छिलका है इसका छिलका हम निकाल लेते हैं और बीच का ये जो बीज है इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो रह गया है बीच में उसका गुद्दा। अब भाई गुद्दे को हम लेकर मिक्सर में डाल देते हैं और इसकी चटनी बन जाती है। इस चटनी में हम पानी मिलाकर इसको जूस बनाकर पीते हैं। और जिसके पास जूसर है तो इस पेठे के गुद्दे को लेकर हम जूसर में डालकर इसका पूरा जो जूस है निकाल कर पीते हैं। तो आप सुबह या शा और शाम को खाली पेट यदि एक एक गिलास आप इसका जूस पिएंगे तो आपके शरीर का जो टॉक्सिन है, जितने भी विजातीय द्रव्य है, वो सब खत्म हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा और आपको अनेकों बीमारियों से राहत दिलाएगा।
डॉक्टर जी मैं देख रही हूँ बहुत ये औषधियाँ हैं, ये तो गिलोय है और इधर करी पत्ता है, एलोवेरा है, इन सब का प्रयोग कर करते हैं पैरों के दर्द में।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
अब जैसे ये है, इसका कैसे प्रयोग करेंगे?
ये गिलोय का जो डंठल है, ये डंठल को लेकर आप छोटे छोटे टुकड़े में काट दें और दो गिलास पानी में इसको उबाल लें।
हाँ। हाँ।
जब ठंडा हो जाए तो छान कर आप खाली पेट भोजन से पहले आप इसको पिएंगे।
हाँ।
तो इसके पीने से चमड़े के जितने रोग हैं, जितने भी रोग हैं और कोलेस्ट्रॉल है, फैट है और विशेषकर ये जो डायबिटीज़ है इसके लिए रामबाण है, इसका प्रयोग होता है। तो इसमें चीनी आदि कुछ नहीं मिलाते हैं, यूं ही केवल हाँ और
केवल उबाल कर लेते हैं और उसको उबाल कर आधा हो जाए तब।
हाँ, यानी मान लिया जाए आपने दो गिलास पानी उबाल उबाल रहे हैं तो वो पानी को एक गिलास होना है, तो तब वो ठीक रहेगा।
हाँ। अच्छा।
तो डायबिटीज़ के लिए बहुत बढ़िया दवाई है।
तो इसको सप्ताह में मान लीजिए एक सप्ताह में रोज़ ले सकते हैं?
नहीं, आप आज लें, कल ना लें, एक दिन छोड़कर एक दिन लें।
जी।
कुछ लोग तो सातों दिन के सातों दिन लेते हैं।
अच्छा।
यदि हाँ, यदि डाय डायबिटीज़ वो टाइप टू हो गया है तो इसमें वो रोज़ाना ले सकते हैं।
हाँ।
और जो प्रिवेंशन के लिए है, आप बीमारियों से बचना चाहते हैं तो आप इसका थोड़ा थोड़ा एक दिन छोड़कर एक दिन के बाद ले सकते हैं।
हाँ वो ले सकते हैं। जी।
इसका काढ़ा बनाकर ले सकते हैं या उस इसका जूस निकाल कर आप पी सकते हैं।
अच्छा हाँ हाँ।
हाँ।
और इसका पत्ते पत्ते का उतना प्रयोग नहीं करते हैं ज़्यादा, ये डंठल ही।
अच्छा, मान लिया जाए जब हम ग्रीन जूस बना रहे हैं तो ग्रीन जूस में ये पत्ते को डाल लेते हैं।
हाँ। हाँ। ये जो पत्ता है।
फिर ये हाँ, ये जो पत्ता है इसको डाल लेते हैं।
हाँ। इसको जो है
हाँ, धोकर साफ करके केवल दो, हाँ नहीं, इसके साथ और कुछ मिलाते हैं तब वो ग्रीन जूस होता है।
पीस लेते हैं। हाँ।
या तो भर के ही अकेले ही ये इसको और दो पत्ते इसके साथ डाल के एक गिलास पानी में पीस कर उबाल लें, या तो चाहे टटका ही टटका ही इसका पी ले पानी में।
ऐसे। इसका हाँ। अच्छा।
और ये जो है इसको एपिना बोलते हैं ना, ये बगीचे में होता है, बाज़ार में मिलते हैं।
हाँ। हाँ।
इसके साथ इसको भी मिला लेते हैं तो वो एनीमिया के लिए बहुत बढ़िया होता है।
अच्छा। हाँ।
अब इसको और बढ़िया जूस बनाना चाहते हैं तो अब इसके साथ ये जो करी पत्ता है इसको मिला लें।
हाँ।
ये गिलोय के पत्ते, एपिना है, ये करी पत्ता, तो ये जो हाई बीपी है ये रिवर्स करता है और कंट्रोल करता है।
हाँ। अच्छा।
अब इसके साथ पान के पत्ता भी मिला लें, पान के पत्ते मिला लें।
हाँ हाँ। एक एक सब?
हाँ, यानी एक एक दो दो, यानी दो गिलोय के पत्ते, इतना सा एपिना, इतने से करी पुले और इतने से पान और इतने से तुलसी, ये पांचों के मिलाकर आप चटनी बनाइए।
हाँ। हाँ। जी। हाँ।
फिर इसमें एक गिलास पानी डालिए डाल दिए और टटका टटका इसको पी लें।
हाँ। हाँ।
और अब इसको वैसा न पीना चाहते हैं तो इन सब पत्तों को लेकर, पान को लेकर, गिलोय के लेकर, तुलसी को लेकर उबालें दो गिलास पानी डालकर।
हाँ।
जब उबल जाएगा तो इसका ठंडा होने दीजिए, फिर छान कर इसको खाली पेट पी लें।
हाँ।
तो ये डायबिटीज़ में, हाई बीपी में, चमड़े के रोग में, वो ब्रेन टॉनिक के लिए, कोलेस्ट्रॉल के लिए, फैट के लिए और ब्लड सर्कुलेशन के लिए, अनेकों बीमारी में, हाँ, विशेषकर पैरों के दर्द के लिए जो टॉक्सिन है वो निकालता है, शरीर को साफ करता है।
अच्छा। पैरों के दर्द में भी। निकलता है। हाँ हाँ। अच्छा।
ये सब ये बढ़िया है।
डॉक्टर जी ये जो मैं देख रही हूँ एलोवेरा है और ये अमरूद के पत्ते हैं, इसको कैसे हम प्रयोग करें?
हाँ, ये जितने भी स्किन डिजीज़ है, शरीर में जो जो भी बीमारी है, डायबिटीज़ है, हाई बीपी है, जहाँ भी दर्द है, आप इसका जो जेल है उसको निकाल कर मसाज कर सकती है, या इसको छील कर इसका जेल निकाल कर इसको जूस बनाकर पी सकते हैं, या कुछ लोग निकाल कर खा लेते हैं, यूं ही प्राकृतिक हैं, प्राकृतिक खा लेते हैं, या कुछ लोग जूस में पीते हैं, कुछ लोग दूध में पीते हैं, कुछ लोग चाय में पीते हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ। अच्छा। केवल वो जेल। हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये दर्द के लिए बहुत राहत पहुंचाता है, एक बढ़िया सी दवाई है।
हाँ। जी।
और इसी तरह से जिसको कोलेस्ट्रॉल है, फैट है, ब्लड सर्कुलेशन का प्रॉब्लम है या दर्द है कहीं, तो ये जो अमरूद का पत्ता है ना, अमरूद का पत्ता, हाँ गुयाव का पत्ता, इसका जूस भी निकाल कर पीते हैं सुबह शाम खाली पेट।
हाँ। गुलाब जो है, गुलाब के पत्ते हाँ हाँ।
तो कोलेस्ट्रॉल के लिए बहुत बढ़िया है और थायराइड के लिए, कमर दर्द के लिए, वो पैर में दर्द है रहे, हो रहा है तो भी इसमें वो काम में आता है।
हाँ। और डायबिटीज़ के लिए।
और डायबिटीज़ के लिए भी बढ़िया ए वन दवाई है, और इसका प्रयोग करते हैं।
अच्छा। उबाल कर कितने पत्ते इसको ले सकते हैं?
आप चार पांच पत्ते को लेकर उबाल लें एक गिलास पानी में, या जब उबलते उबलते पानी थोड़ा कम हो जाए, आधा गिलास बच जाए, तो उसको छान कर खाली पेट आप पी लें तो आपको वो डायबिटीज़ में राहत मिलेगा, रिवर्स होगा वो।
हाँ। हाँ। खाली पेट। हाँ। और पैरों के दर्द में भी इसका बहुत अच्छा।
हाँ, पैरों के दर्द में भी, हाँ, पीने से वो यानी जो शरीर का टॉक्सिन है वो साफ करता है, पूरे शरीर को साफ करता है।
हाँ।
हाँ।
अच्छा, हाँ।
ये तांबे का बर्तन है। ये तांबे के बर्तन में मैंने रात को पानी उबाल कर ठंडा कर
से ये एक फेराई की तरह उस पर पोजे है, नीचे नहीं है। हाँ। और उसका मग जो है एक ऐसे ऐसा हुआ है, तो उसको खोल कर रोबिने है, खोल कर उसको पीना है, तो नीचे नहीं है। हाँ।
बनावट उसके उसे है, इसके ऐसे है, प्रयोग इसका ऐसा होता है।
बना हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ। तो इसको कभी नीचे।
ये तांबे का बर्तन है, इसको कोपे का जग भी बोलते हैं। तो ये अनेकों बीमारियों में इसके जो पानी है काम आता है। मैंने कल रात्रि में पानी उबाल कर ठंडी करके इसमें रख दिया है। सुबह उठकर इस पानी को लेकर एक गिलास में डालकर पी लेता हूँ। तो जो कब्ज़ है, जो कब्ज़ है वो कब्ज़ निकालता है, जो कोलेस्ट्रॉल है वो निकालता है, और जो मोटापा है वो निकालता है। विशेषकर जो हमारे शरीर में पैर में जो दर्द है इसमें राहत देता है। और विशेषकर शरीर के जो टॉक्सिन होता है इसको साफ करने के लिए ये जग कोपे का जग का पानी बहुत काम में आता है और हमको बहुत सहायता पहुंचाते हैं और राहत पहुंचाते हैं। इससे विशेष फल मिलता है। जैसे कि डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ वालों को भी ये पानी पीना है, या जिनको बीपी हाई है उनको भी ये पानी पीना है, जिनका ब्रेन कमज़ोर है उनको भी पीना है, जिनको एलर्जी है उनको भी पीना है, और जिनको स्किन डिजीज़ है इस पानी को पीना है। ये जग कोपे का है, ये तांबे का बर्तन का पानी है, आप लोग पी सकते हैं सुबह शाम खाना खाने से पहले। हमने इसको कंक्रीट की मेज़ पर नहीं रखा है या मार्बल पर नहीं रखा है, हमें मेज़ पर, लकड़ी के मेज़ पर और विशेषकर लकड़ी के ऊपर रखा है, क्योंकि तांबे का प्रकृति ही ऐसे होती है, इसको जब लकड़ी से मिलन होती है तो इसके जो प्रकृति है और बढ़ जाती है, इसमें जो विशेषता होती है वो और बढ़ जाती है। ये भी तांबे का बर्तन है। ये कोपे का नेतिपोट बोलते हैं, नेतिपोट। इससे इसमें पानी, गुनगुना पानी डालकर थोड़ा नमक डाल देते हैं या कभी-कभी लवंग का तेल डालते हैं। तो इसको नाक में इधर डालते हैं और मुंह से सांस लेते हैं इसे, तो इधर से पानी छूता है, गिरता है, ऐसे करते हैं। ये विशेष जिसको सर दर्द है, सर्दी जुकाम है, शरीर में टॉक्सिन है, फैट है, कोलेस्ट्रॉल है और विशेषकर जिनके पैरों में दर्द है, कमर में दर्द है या कंधे में दर्द है, उनके लिए नेति करना बहुत ही बढ़िया काम है, ताकि शरीर इससे साफ होता है। शरीर के टॉक्सिन निकालने के लिए यह प्रयोग करते हैं।
डॉक्टर जी, मैं देख रही हूँ बहुत सारे जो ये अब ये तेल है, जैसे सरसों का तेल है, ये बाल्म है, ये सब कैसे आप प्रयोग करते हैं?
हाँ, मान लिया जाए आपके तलवे में या एड़ी में दर्द हो रहा है या जलन हो रहा है, तो हम ये बाल्म है, बाल्म का प्रयोग करते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
और आपके घुटने में आ, हाँ मसाज करते हैं, उसको मसाज करते हैं।
उसको बाल्म को ऐसे लगाते हैं। हाँ। हाँ।
और मान लीजिए आपके घुटने में दर्द है तो आप सरसों का तेल या तिल का तेल ले लें।
हाँ। हाँ।
ये सरसों का तेल है और ये भी सरसों का तेल है, थोड़ा सा तिल का जैसा लगता है।
हाँ।
तो इनको भी लेकर तेल को इसे मसाज करेंगे, हाँ, और सरसों का, तो बढ़िया रिजल्ट मिलता है।
दोनों मिक्स कर, तिल और सरसों का तेल। हाँ। हाँ।
ऐसे मैंने लोगों को दिखाने के लिए भी रख दिया है।
हाँ।
ये भी है, एक प्रकार का दवाई ही है, तेल भी है, ये नेचुरल है, सब के सब नेचुरल है, ये जड़ी बूटी के लिए बनाया गया है।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ।
और ये भी है, ये एक प्रकार की जो तेल है, इससे भी दर्द में राहत मिलती है।
हाँ।
और ये भी है, ये भी रुमातिल बोलते हैं इसको, ये इसका भी प्रयोग होता है। जब हमारे यहाँ बीमार लोग आते हैं तो ये सब हम लोगों को, मरीज़ को देते हैं।
हाँ।
और ये ब्लैक सीड है, ब्लैक सीड तो इसको तेल निकलता है, इसका भी ऑयल है, ब्लैक सीड ऑयल।
हाँ। ब्लैक सीड ऑयल। हाँ।
तो आपके गर्दन में, आपके कंधे पर, आपके हाथ में, आपके घुटने में, आपके तलवे में कहीं पर भी दर्द है तो आप इसको लेकर थोड़ा सा मसाज कर सकते हैं। यानी मरीज़ों के फैसिलिटीज़ के लिए मैं ये सब बतला रहा हूँ, क्योंकि मैं ये सब मरीज़ों को देता हूँ, इनसे उनकी चिकित्सा करता हूँ।
डॉक्टर जी, ये जो नूनी के जो पत्ता है जिसे फेतोची बोलते हैं, ये इसका भी प्रयोग किया जाता है?
हाँ। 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 ये नोनी का जो जूस है, इसको भी अनेकों दर्दों में प्रयोग करते हैं, पीते हैं।
हाँ। हाँ।
जिनको अनीमिया हो गया है वे भी पीते हैं।
हाँ। हाँ।
और ये प्रोटीन की तरह यानी कि फैट कम करता है, कोलेस्ट्रॉल कम करता है।
लेते। हाँ।
लेकिन उसके जो पत्ते हैं, उन उसके पत्ते को लेकर आग में थोड़ा गर्म करते हैं, तपाते हैं, तो पत्ता कोमल कोमल हो जाता है, नरम आ जाता है, नरम नरम हो जाता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो तिल का तेल लेकर उसमें डाल लेते हैं या सरसों का तेल है उसमें डाल लेते हैं।
हाँ।
फिर उस पत्ते को लेकर जहाँ पर दर्द है वो आपके पैर में या तलवे में, तो आप इसे बांध लेते हैं, एक कपड़े से बांध लेते हैं या एक रस्सी से बांध लेते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
शाम को सोने से पहले, तो रात में वो काम करता है और सुबह को आप पत्ते को निकाल लेते हैं, तुलसी के पत्ते को बाहर निकाल कर फेंक देते हैं, तो आपका जो दर्द है वो कम हो जाता है या कम हो जाता है।
हाँ। हाँ। जी डॉक्टर जी, ये ये क्या है?
ये एक्यूपंक्चर पेन है या एक्यूप्रेशर पेन है।
अच्छा। हाँ हाँ।
जिस किसी के घुटने में, तलवे में, पैर में, हाथ में, कमर में दर्द होता है तो उसके हाथ में ऐसे एक्यूपंक्चर करते हैं।
पैर में, या हाँ। अच्छा।
आपके हाथ दें, आपको लग रहा है ना?
हाँ हाँ। ओ
तो इसका मतलब है एक्यूपंक्चर करते हैं, एक्यूपंक्चर करते हैं।
हाँ। हाँ।
ये एक्यूपंक्चर पेन है, मैंने इसको बाहर से मंगवाया है।
हाँ।
तो जितने लोगों को दर्द होता है, चाहे वृद्ध है, चाहे जवान है, चाहे महिला है, चाहे पुरुष है, तो ये एक्यूपंक्चर है, एक्यूप्रेशर है।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
तो दर्द निकालने के लिए ये करते हैं, ये करते हैं।
ऐसे। हाँ हाँ। हाँ, ये तो पूरे हाथ में ये।
हाँ, आ रहा है।
हाँ।
हाँ, तो इसका ये महत्व है।
हाँ, तो ये इसको पैरों के दर्द में तो कर सकते हैं।
हाँ, तलवे में करेंगे, आप घुटनों में करेंगे तो इससे राहत मिलता है।
हाँ। हाँ।
पूरा एक्यूपंक्चर है, मुझको भी लग रहा है, लग रहा है मुझे।
हाँ। हम्म,
हाँ, ये जो शरीर के जो मेन पॉइंट है, सभी अंगों का जो मसल्स हैं, उसका सबसे बढ़िया पॉइंट यहाँ पर है।
हाँ ये हाँ। यहाँ यहाँ पर।
हाँ, पूरे शरीर का, यहाँ पर भी और यहाँ बीच में, बीच वाला लगता है, लग रहा है यहाँ पर भी।
हाँ, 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 हाँ।
तो एक्यूपंक्चर पेन है, इससे मैं दर्द में राहत पहुँचाता हूँ।
हाँ, हाँ। हाँ, अच्छा, अच्छा, हाँ, हाँ।
हाँ ठीक। ये इससे एक टोटका करते हैं।
हम्म,
मान लिया आपके शरीर में कहीं भी किसी भी प्रकार का दर्द है, उस दर्द में इस नंबर को लिखते हैं, यानी नंबर है फाइव और एट।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। हाँ।
तो वो धीरे धीरे रोज़ रोज़ लिखना है।
अच्छा।
मान लिया मान लिया जाए आपने लिखा आज, तो कल पानी से साफ हो जाएगा, तो फिर उसमें लिखो, उसके कल फिर से लिखो, जब तक दर्द रहेगा तब तक आपको लिखते ही लिखते ही जाना है।
हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा।
हाँ, तो ये एक टोटका है, ज्योतिषियों ने इसका रिसर्च किया है, तो मैंने सीखा है, तो मैं दिख रहा हूँ।
हाँ। हाँ, हाँ। हम्म, मान लीजिए मेरा अ,
हाथ में यहाँ पर दर्द हो रहा है, तो यहाँ पर आप फाइव लिखेंगे, फिर एट लिखेंगे।
हाँ। हाँ।
हाँ, तो इससे रात, हाँ, रोज़ के रोज़, जब तक वो मिटे नहीं।
हाँ, रोज़। हाँ, हाँ।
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 तो इससे मान लिया जाए आपका जो दर्द है वो ख़त्म होगा।
और
ये, ये लिखाई जो है, मान लिया जाए वो साफ हो रहा है, तो कल भी अब लिखना, परों फिर से लिखना, फिर से ऐसे लिखते लिखते जब तक दर्द न समाप्त हो उसके लिखते ही जाना है।
हाँ। जी। हाँ, और डॉक्टर जी ये इसी पेन से या कोई भी पेन से?
हाँ, केवल हरे रंग के जो इंक है, चाहे आप पेंटिल से चाहे आप वो पेन से लिख सकते हैं, लेकिन हरे रंग का होना ही होना है, ये ज़रूरी है।
अच्छा। हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ।
हाँ, ये एक्यूप्रेशर या एक्यूपंक्चर का एक ब्लेड है, ये आपको दर्द से राहत में दिलवाते हैं। आपके तलवे में, आपके घुटनों में दर्द है तो इस पर क्या करते हैं, मैं इस पर चढ़कर बतलाता हूँ। ये इसमें खील की तरह चोखा है, ये चोखा है और हमारे तलवे में एक्यूप्रेशर पॉइंट है पूरे शरीर का। तो इसको रखकर ऐसे नीचे आप इसमें पैर डालकर ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा चोट आएगा, ऐसे आप इसमें ऐसे ऐसे करेंगे, ऐसे ऐसे करेंगे लगभग पाँच मिनट, कुछ लोग दस मिनट करते हैं, कुछ लोग पंद्रह मिनट। मैं तो पंद्रह मिनट से ज़्यादा कर सकता हूँ क्योंकि आदत पड़ गया है। तो इससे आपके जांग में, आपके घुटने में, तलवे में, कमर में दर्द है, तो ये चाइनीज़ टेक्निक है। तो मैं इन सब का प्रयोग करता हूँ ताकि लोगों को राहत मिल सके दर्द दर्दों से।
ये मैग्नेट प्लेट है। प्लेट यानी ये भी आपके घुटने, तलवे, एड़ी के दर्द के लिए राहत पहुंचाते हैं। मैंने इस प्लेट को लिया है, इसमें आप देख रहे हैं यहाँ पर मैग्नेट है, यहाँ पर मैग्नेट है, यहाँ पर मैग्नेट है, यहाँ पर मैग्नेट है, यहाँ मैग्नेट है, यहाँ मैग्नेट है, यहाँ मैग्नेट है, यहाँ मैग्नेट है। तो मैं इस मैग्नेट प्लेट पर, पर दोनों पैरों से चढ़कर घूमूंगा। तो ऐसे रख देते हैं नीचे और इस पर चढ़ के ऐसे ऐसे घूमते हैं, ऐसे घूमते हैं, घूमते हैं, ऐसे ऐसे घूमते हैं। तो मैग्नेट काम करता है, मैग्नेट काम करता है। इसके नीचे भीतर में भरपूर मैग्नेट है। हमारे शरीर में जो दर्द है और जो इन्फेक्शन है उसको ये निकालता है मैग्नेट। इसको बोलते हैं मैग्नेटाइज प्लेट।
तो डॉक्टर जी बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं और हम ये आशा करते हैं हमारे दर्शक जो है उससे लाभ उठाएंगे और अगर दर्द हो तो प्रयोग करके राहत पा सकते हैं। तो डॉक्टर जी बहुत धन्यवाद आपको हमारी ओर से नमस्ते।
बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते सभी दर्शकों को और आपको भी धन्यवाद।